Namaskar dosto, unique advise master में मैं साइन आप सबका स्वागत करता हूं फिर से एक बार। तो दोस्तों मैं पहले आप सबको होली का बहुत बहुत बधाई देता हूं। और आज इस सेशन में मैं आपको जो बताने वाला हूं, कार को अब जब कार को खरीदते हो तो नए वाले कार को शोरूम से delivery लेने के वक्त जो जो चीज़ आपको सबसे ज़्यादा ध्यान में रखना चाहिए, आज उसी के बारे में आपको जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए जानते हैं।
I've been quiet for too long.
दोस्तों कार को जब delivery के टाइम पे शोरूम में लेते हैं आप, तो आपको सबसे पहली बात delivery के टाइम से 1 या 2 घंटे पहले आप शोरूम में पहुंच जाइए। और पहुंचने के बाद आपके मतलब सबसे जो चीज़ ज़्यादा ध्यान में रखना चाहिए, आपका कार का पेपर। जी हाँ दोस्तों, अक्सर देखा गया है, अक्सर दोस्तों मैं खुद भी इसका शिकार हुआ हूँ। मैंने जब मेरे KUV 100 को मतलब delivery लिया था तो तब मैंने पेपर्स की तरफ ध्यान नहीं दिया था, लेकिन बाद में मुझे 4-5 दिन बाद जब इंश्योरेंस पेपर में मतलब इंश्योरेंस पॉलिसी जो होते उसमें ध्यान गया, तो वहाँ पर देखा मैंने मेरे कार का जो चेसिस नंबर है वो तो सही है, लेकिन मेरे कार का इंजन नंबर जो है, मेरे कार का इंजन नंबर लास्ट डिजिट है 835 और वहाँ पे वो हो गया था 853, मतलब किसी और कार का ही इंजन नंबर को वहाँ पर डाल दिया था वो लोगों ने। तो मुझे बहुत ही हैरान होना पड़ा था दोस्तों, लगातार 1 महीने तक मतलब जाना पड़ा, उसके बाद एटलीस्ट ठीक हुआ। तो मैं नहीं चाहता कि आप सब भी ऐसे ही प्रॉब्लम में पड़े, तो इसलिए बेहतर यही है कार को delivery टाइम मतलब delivery जब लेते हो उसी टाइम पे कार को चेक कर लीजिए, उसके पेपर वगैरह को सब ठीक ठाक है कि नहीं, RC book हो या पर इंश्योरेंस पॉलिसी हो, जो भी हो। अभी सोचिए आपको delivery लेने के वक्त कार के पेपर पे ध्यान गया, मतलब कार के अब देखिए कार के पॉलिसी पेपर हो, सपोज पॉलिसी पेपर में इंजन हो या फिर चेसिस नंबर गलत है किसी और कार का है। अब जब शोरूम के आदमी से मतलब जो आपका सेल्स एग्जीक्यूटिव है उससे बताते हो तो वो बोलता है कि हाँ बाद में ठीक करना। नहीं दोस्तों, पहले ठीक कीजिए उसके बाद delivery लीजिए। अगर ऐसा प्रॉब्लम रहा तो उस टाइम पर delivery मत लीजिए, आप रोक दीजिए। आप बोलिए पहले मेरा इंश्योरेंस पेपर को ठीक कीजिए उसके बाद ही मैं delivery लूँगा। क्योंकि काफ़ी केसों में देखा गया है जब ऐसे प्रॉब्लम होते हैं तो जो सेल्स एग्जीक्यूटिव होते हैं मतलब जो शोरूम के लोग होते हैं वो अवॉइड कर जाते हैं इससे, क्योंकि ये उनका गलती है, मतलब जो इंश्योरेंस डिपार्टमेंट है उनका, तो वो अवॉइड कर जाते हैं। बाद में अगर सपोज कोई बोले कि आपका इंश्योरेंस पेपर में आपका चेसी इंजन नंबर तो थोड़ा लास्ट डिजिट हुआ है या फिर इंजन नंबर गलत है लेकिन चेसिस नंबर तो ठीक है तो आपका कार ही है, तो बाद में ऐसा हो सकता है दोस्तों जब आप इंश्योरेंस क्लेम करने जाओ आपका चेसिस नंबर ये है लेकिन आपका इंजन नंबर ना मिलने के वजह से आपको इंश्योरेंस ना मिले। तो बेहतर यही है आप जब भी आप कार का delivery लेने के वक्त जब भी चेक करने के बाद ऐसा कुछ मतलब आपके ध्यान में आते हैं कोई गलती, मतलब किसी और कार का इंजन नंबर डाल दिया या फिर किसी और कार का चेसिस नंबर डाल दिया, तो आप वहीं पर इसको चेंज कर लीजिए, उसके बाद ही डिलीवरी लीजिए। क्योंकि जब भी आपके कार डिलीवरी लेने के बाद आपके शोरूम से रोड पर निकलता है तब वो शोरूम का जिम्मेदारी नहीं रहता। तब अगर कोई एक्सीडेंट हो या फिर कोई भी आपके कार के साथ दुर्घटना हो तो वो पूरा डिपेंड करता है इंश्योरेंस के ऊपर। इसलिए दोस्तों आप जब भी मतलब पेपर चेक करने के वक्त अगर ऐसा कुछ गलती आपके नज़र में आए तो आप डिलीवरी मत लीजिए, पहले उस पेपर को चेंज कीजिए। खास करके अगर इंश्योरेंस पेपर हो तो उसको चेंज कीजिए, उसके बाद ही डिलीवरी लीजिए। क्योंकि ऐसा हो सकता है आपको शोरूम के लोग बोले कि बाद में चेंज कर देंगे हम, और आप शोरूम से गाड़ी को निकाले बाहर, कोई एक्सीडेंट हो जाए तो आप कोई भी इंश्योरेंस क्लेम नहीं कर सकोगे। और दूसरी बात जो मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, कार का जो फ्री एक्सेसरीज दिया जाता है कंपनी की ओर से, कोई भी कार जब खरीदते हो हर कार में किसी ना किसी एक्सेसरीज को फ्री में दिया जाता है। तो आप कार को डिलीवरी लेने से पहले मतलब पहले ही कंफर्म कर लीजिए कौन सी कौन सी एक्सेसरीज आपको मिलने वाली है। नहीं तो ऐसा हो सकता है कि बाद में वो जो फ्री एक्सेसरीज कंपनी की ओर से प्रोवाइड किया जा रहा है वो भी आपके बिल में डाल के उसका भी पैसा आपसे ले ले। मतलब ऐसा करता है हर शोरूम ऐसा करता है। और तीसरी बात जो बताना चाहूँगा, कार को जब आप डिलीवरी लेते हो तो मतलब दिन में ही लीजिए, यही बेहतर रहेगा, क्योंकि रात में कुछ नहीं दिखाई नहीं देगा, इसलिए दिन में लेना ही बेहतर है। क्योंकि दिन में लेने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ कि आप जब दिन में डिलीवरी लेते हो तो पहले आप चेक कर लीजिए आपकी कार पर कोई बॉडी पर कोई भी छोटा हो मोटा बड़ा हो कोई भी स्क्रैचेस या फिर कहाँ पर कोई भी कलर में कोई प्रॉब्लम या फिर कोई स्क्रैचेस डेंट कहाँ पर भी हो या नहीं, इसको चेक कर लीजिए। लेकिन बाद में नहीं तो बाद में ऐसा हो सकता है कि आपको कार को डिलीवरी लेने के बाद जब घर में आके पता चले तो आप अगर शोरूम में क्लेम करोगे तो वो बोलेंगे कि आप नहीं किए हैं ये ऐसा, तो ये बेहतर रहेगा आप चेक कर लीजिए। और जो बात मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, कार का मतलब जो म्यूजिक सिस्टम है उसको भी चेक कर लीजिए प्रॉपरली बज रहा है कि नहीं, क्योंकि बाद में देखा जा सकता है कि म्यूजिक सिस्टम में प्रॉब्लम आए। मतलब म्यूजिक सिस्टम मतलब जो म्यूजिक सिस्टम आप बाहर से मतलब एक्सेसरीज फिटिंग कर रहे हैं उसमें, उसको भी चेक कर लीजिए, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि वो एक मतलब ख़राब माल आपको लगा दे आपकी कार में और आप चेक ना करने की वजह से आपको ना पता चले, और आप जब घर में आके पता चले तो वो बोल सकते हैं कि आपने ख़राब किया है। तो इन सब चीज़ को आपको ध्यान में रखना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर मेरे वीडियो को अच्छा लगा उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं फिर मिलता हूँ एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।